अस्सलाम वालेकुम। आज मैं लेकर आई हूँ paratha पूरी की recipe. ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनकर तैयार होती हैं और साथ में ये बहुत ही सॉफ्ट होती हैं। अगर आपने इसे एक बार बना लिया ना तो बार बार इसे ही बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो paratha पूरी बनाने के लिए हम यहाँ पर आधा के जी मैदा ले लेंगे। तो सबसे पहले हम एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे। इसमें हम डालेंगे आधा गिलास पानी, ये सौ एम एल के आसपास है। और साथ ही डाल देंगे सौ एम एल के आसपास दूध। इसके बाद हम डालेंगे दो चम्मच तेल और साथ ही डालेंगे हम एक अंडा। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच नमक और एक चम्मच चीनी डाल देंगे। अब ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम मैदा डाल देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिलाते हुए आटे को मिक्स करते जाएंगे इस तरह से। तो यहाँ पर देखिए हमें थोड़ा सा पानी कम लग रहा है तो दो चम्मच के आसपास यहाँ पर पानी डाल देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से आटे को लगा लिया है, बस हमें इतना ही सॉफ्ट चाहिए। अब इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि ऊपर से पापड़ी ना जमे। तो इस तरह से तेल लगा के हमें कम से कम दो घंटे के लिए रखना है। अगर आपके पास टाइम है तो इसे तीन से चार घंटे के लिए भी रख सकते हैं। इसे paratha पूरी और भी सॉफ्ट बनती है। तो यहाँ देखिए दो घंटे हो चुके हैं। अब थोड़ा सा हाथों में तेल लगाएंगे और ये डो को इकट्ठा कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने इकट्ठा कर लिया है। अब हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और एक पराठे का साइज़ का लोई तोड़ेंगे और इसे हम राउंड शेप देते हुए एक बॉल्स तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से। अब इसे हम एक प्लेट के ऊपर रख देते हैं। प्लेट में भी हमने थोड़ा सा नीचे से तेल लगा लिया है। अब इसके ऊपर भी थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि ऊपर से भी ये सूखे ना। तो इसी तरह से हम सारे बॉल्स बना के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इतने सारे बॉल्स बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक चकला लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा तेल अप्लाई करेंगे इस तरह से और थोड़ा सा हाथों में भी तेल लगाएंगे और इस तरह से हम इसके ऊपर रख के हाथों से ही फैलाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे और चारों तरफ से इस तरह से फैला देंगे। अब जिस तरह से हम पराठे बनाते हैं ना चकोन, इस तरह से हम फोल्ड करेंगे। अब इसे हम दबा के इस तरह से हम राउंड शेप दे देंगे।
तो ये देखिए, इस तरह से हमें राउंड शेप दे देना है। तो इसी तरह से हम सारे बॉल्स को बना लेते हैं। बस इसी तरह से हाथों से फैला लेना है और इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाइए और इसे हम फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। देखिए, तो यहाँ पर देखिए हमने सारे बॉल्स बना के तैयार कर लिए हैं। आप चाहें तो इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट दे सकते हैं, लेकिन हम डायरेक्ट बना रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम तेल लगाएंगे। ध्यान है कि यहाँ पर सूखे आटे का इस्तेमाल नहीं करना है। अब इस तरह से एक बॉल्स लेंगे और इस तरह से हाथों से दबाते हुए एक पराठे का शेप दे देना है। ये बहुत ही आसानी से फैल जाती है। ये देखिए इस तरह से। और हमने गैस के ऊपर घी गर्म करने के लिए रख दिया है। तो घी गर्म हो चुका है। अब इसे हम इस तरह से उठाएंगे और धीरे से हम घी में इस तरह से छोड़ देंगे। अब थोड़ा सा नीचे से जब सिक जाए तब इसे हम पलट लेंगे। तो दोनों साइड से हम इसे अच्छे से फ्राई करने के बाद इसे हम निकाल लेते हैं। तो ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम दूसरा paratha भी तैयार करेंगे। बस थोड़ा सा नीचे से तेल लगाइए और इस तरह से हाथों से दबाते हुए फैला लीजिए। ये देखिए, तो ये तैयार हो गया है। अब इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। और इसी तरह से हम सारे पराठे बना के फ्राई कर लेते हैं। आप इस पराठे को एक बार ज़रूर बनाइए मेरे तरीके से, ये आपको बहुत पसंद आएगी। ये पराठे बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती हैं। अगर आपने इसे एक बार बना लिया ना तो इसी पराठे को आप बार बार बनाना चाहेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सारे पराठे को बना के तैयार कर लिए हैं। एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट है। इसे आप छोले के साथ सर्व कीजिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। इस छोले का recipe मेरे चैनल पर अपलोड है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो आज की recipe आपको कैसी लगी, recipe पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।